नमस्कार दोस्तों, तो आज के सेशन में हम यहाँ पर जी एस फोर इथिक्स के दृष्टि के क्लास नोट्स को देखेंगे, ठीक है। पिछले क्लास में हमने इथिकल डायलेमास को देखा था, जिसमें हमने काफ़ी कुछ चीज़ें पढ़ी थी। आ, कौन से सिचुएशन में हमें कौन से निर्णय लेने चाहिए, यानी कौन से डिसीजन लेने चाहिए, ठीक है, कौन कौन से सिचुएशंस हो सकती हैं, ठीक है, उन सभी को हमने देखने का प्रयास किया था और इस सेशन में हम उसी को आगे कंटिन्यू रखेंगे। इसके साथ ही साथ हमारा हिंदी साहित्य का जो ऑप्शनल सब्जेक्ट जिनका है यूपीएससी के लिए, ठीक है, उसका भी सब्जेक्ट हम यहाँ पे लाएंगे। उसके साथ साथ में आपको वीडियोस भी सर के मिल जाएंगे, ठीक है, जो भी है आ, आपको टेलीग्राम पे जो है काफ़ी लोगों ने अपलोड कर रखा है, तो उसको अभी आप अगर देखना चाहें तो देख सकते हैं। कानून के प्रयोग से जुड़े नैतिक संशय की बात करते हैं, यानी ethical doubts about uses of laws. पहला, अगर कानून व्यक्तिगत हितों के विरुद्ध है तो व्यक्ति को क्या करना चाहिए, ये सिचुएशन है और उसका सोल्यूशन देखते हैं। व्यक्तिगत हितों की परिभाषा ठीक से करनी चाहिए। हो सकता है कि हमारी समझ ही गलत हो, जैसे महिलाओं के लिए हेलमेट की अनिवार्यता, पीछे बैठने वालों के लिए हेलमेट अनिवार्य करना, सिगरेट व शराब जैसे उत्पादों पर टैक्स बढ़ा देना इत्यादि। अगर व्यापक सोच विचार के बाद भी लगता है कि कानून व्यक्ति के हित में नहीं है तो निम्नलिखित तर्कों पर ध्यान देना चाहिए। जैसे लोकतंत्र का अर्थ है कि कानून विधानमंडल द्वारा बनाया जाएगा और विधानमंडल के सदस्यों का चुनाव जनता ने ही किया है, जिससे वह व्यक्ति भी शामिल हो जा शामिल है जिसमें वह व्यक्ति भी शामिल है। अतः प्रतीकात्मक रूप से यह कानून उनसे ही बनाया उनसे ही बनाया है, किसी और से नहीं। इतनी बड़ी जनसंख्या से जहां विभिन्न नस्ल, वर्ग, क्षेत्र इत्यादि हों, वहां कोई भी कानून सभी व्यक्तियों को एक साथ लाभ नहीं पहुंचा सकता। इसलिए अगर कानून में कानून मैं बताऊंगा तो उस पर भी सहमति नहीं होगी। ऐसे आ, कई कानून कई ऐसे कानून भी हैं जिनसे व्यक्ति विशेष को लाभ है किंतु अन्य लोगों को हानि है। जिस प्रकार अन्य लोग उन कानूनों को स्वीकार करके अपनी लोकतांत्रिक भूमिका निभाते हैं, वैसे ही उसकी भी जिम्मेदारी बनती है। वस्तुतः लोकतंत्र विभिन्न वर्गों अर्थात हित समूहों में संतुलन साधने की प्रक्रिया है। यह नहीं देखना चाहिए कि किसी विशेष मामले में व्यक्ति के हितों का क्या हुआ, देखना यह चाहिए कि कुल मिलाकर व्यक्ति के हितों को संतुलित महत्व मिला या नहीं। और साथ ही यह भी नहीं भूलना चाहिए कि कानून का शासन अपने आप में सभ्य समाज की शर्त है। यदि व्यक्ति उसे नहीं मानता तो उसे कोई नैतिक हक नहीं है कि वह दूसरों से कानून मानने की अपेक्षा रखे। अगर सब कानून नहीं मानेंगे तो कानून शासन खत्म हो जाएगा, जो सभी के लिए बड़ी हानि होगी।
दूसरी सिचुएशन है कि कानून का प्रयोग कहाँ नहीं करना चाहिए। पहला, अगर कानून तिथि बाय है, यानी बाय उसकी तिथि चली गई है, वह प्रयोग करने से नैतिक संकट और गहरा हो जाएगा तो विकल्प पर विचार करना होगा। साथ ही साथ में यदि कानून साफ साफ नैतिकता के खिलाफ है, जैसे यदि विधायिका ने अपने हितों के अनुरूप कोई ऐसा कानून बना लिया जो नैतिकता का सीधे सीधे उल्लंघन करता है, अभी न्यायपालिका ने उसकी व्याख्या नहीं की है और आपकी प्रबुद्ध अंतरात्मा का निष्कर्ष है कि न्यायपालिका के सामने यह कानून नहीं टिक पाएगा और यह भी स्पष्ट है कि उसका प्रयोग करने से कोई व्यापक हानि हो सकती है। उदाहरण, दागी सांसदों की सदस्यता खत्म करने के निर्णय को खारिज करने वाला कानून। वहीं विचारधारा, हमारे देश के कई पर्सनल लॉ में कुछ प्रावधान महिलाओं के विरुद्ध हैं। जैसे कुछ वर्ष पहले तक ईसाइयों की विधि में नियम था कि यदि किसी दंपति की संतान न हो तो पुरुष अपनी संपत्ति अपने भतीजों को दे सकता है, दे सकता था, किंतु पत्नी को नहीं। इसे सुप्रीम कोर्ट ने अवैध ठहराया और खारिज कर दिया। अगर बात करते हैं अगर कानून अनैतिक है तो क्या करना चाहिए। पहला, सामान्य व्यक्ति को क्या करना चाहिए? लोकतांत्रिक तरीके से विरोध, धरना, जुलूस, भूख हड़ताल, मीडिया में चर्चाएँ करना तथा जनता को सरकार के इस कदम के विरुद्ध जागरूक करना चाहिए। साथ ही साथ में जनहित याचिका के माध्यम से न्याय न्यायालय को शामिल करना, किसी भी स्थिति में हिंसक साधनों का प्रयोग न करना, क्योंकि कानून क का विरोध करने के लिए कानून ख का उल्लंघन करना खुद ही अनैतिक होगा, जो पूरे आंदोलन पर ही सवाल खड़ा करेगा। बात करते हैं सिविल सेवकों को क्या करना चाहिए। तो अगर कानून अनैतिक है तो एक लोक प्रशासक को अपनी अपनी नैतिक संहिता और आचार संहिता के अंतर्गत रह कर रह कर इसका विरोध करना चाहिए। इसके अलावा सरकार का विरोध नहीं करना चाहिए। साथ ही व्यक्तिगत और सार्वजनिक जीवन में कोई जानकारी या वक्तव्य नहीं देना चाहिए। यह ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के विरुद्ध है। वहीं अगर न्यायपालिका ने कानून का औचित्य स्वीकार कर लिया है तो व्यक्तिगत विचारधारा से प्रभाव नहीं करना चाहिए और उसे लागू करना ही सिविल सेवक करना चाहिए और उसे लागू करना ही सिविल सेवक की ज़िम्मेदारी होगी। जैसे यदि कोई व्यक्ति आरक्षण नीति का विरोधी है तो भी उसका पालन करना होगा। इसके साथ ही बात करें अगर अगर अभी न्यायपालिका ने समीक्षा नहीं की है और आपको तथा अधिकांश समझदार व्यक्तियों को लगता है कि न्यायालय इसे खारिज कर देगा और न्यायालय में मामला दायर किया जा चुका है तो संबंधित नीति को स्थगित रखेंगे और फाइलों पर टिप्पणी यह होगी, चूँकि मामला न्यायिक समीक्षा का विषय है इसलिए कार्यवाही को लंबित रखा जाना चाहिए।
इसके साथ में अगर मामला न्यायालय में नहीं पाया गया है, अगर न्यायालय जो है मामला जो है न्यायालय में नहीं गया है, किंतु सिविल सेवक तथा कई अन्य व्यक्तियों की स्पष्ट राय है कि न्यायपालिका इसे खारिज कर देगी, तो सिविल सेवक दो कदम उठा सकता है। पहला, वह खुद संबंधित फाइल पर या एक नई फाइल पर नोटिंग में यह सुझाव दे सकता है कि इस कानून पर अत्यधिक विवाद को देखते हुए क्या मंत्रालय के लिए यह उचित नहीं होगा कि एक बार स्वयं इसकी न्यायिक समीक्षा करा ली जाए, क्योंकि अगर बाद में विपरीत निर्णय आया तो हजारों मामलों में सरकार को पुनः कार्यवाही करनी होगी। दूसरा क्या कर सकता है कि अगर वह किसी गैर सरकारी संस्था का सदस्य है या किसी ऐसे वैचारिक समूहों से जुड़ा है जो उक्त कानून के विरुद्ध न्यायालय जाना चाहते हैं, तो उन्हें वैचारिक समर्थन दे सकता है। केवल वैचारिक समर्थन, किसी भी हालत में कोई गुप्त सूचना नहीं देनी है। आइए बात करते हैं रूल्स की यानी नियम की। नियम के लिए अंग्रेजी में प्रयुक्त शब्द रूल का मूल भाव शासन करने अर्थात टू रूल से है। नियमों में प्रायः उतना ही प्रभाव व तीव्रता रहती है जितने की किसी कानून में। आमतौर पर प्रत्येक कानून में यह लिखा जाता है कि इस कानून से संबंधित विस्तृत नियमावली कार्यपालिका बनाएगी। वहीं विधायिका द्वारा कार्यपालिका को इस तरह नियम बनाने की शक्ति प्रदान किया जाना प्रत्यायोजित विधान अर्थात डेलीगेटेड लेजिस्लेशन कहलाता है। प्रत्यायोजित विधायन में यह शर्त अंतर्निहित है कि कोई भी नियम मूल कानून की भावना से असंगत न हो। इस बात की जांच की जिम्मेदारी संसद की प्रत्यायोजित विधान समिति की होती है कि कार्यपालिका द्वारा बनाया गया कोई नियम कानून की भावना के विरुद्ध न हो। भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 के तहत भारत सरकार द्वारा पीआईओ और तथा ओसीआई के लिए बनाए गए नियम प्रत्यायोजित विधान के उदाहरण है। वहीं कानून बनाने की शक्ति केवल विधायिका के पास है, अर्थात राज्य के केवल एक अंग के पास नियम बनाने की शक्ति न केवल राज्य के अन्य अंगों के पास है, बल्कि यह शक्ति निजी संस्थाओं के पास भी है और वे अपने कार्यकरण के संबंध में नियम बना सकते हैं, परंतु ये नियम देश व राज्य के कानून भावनाओं के विपरीत नहीं होने चाहिए। बात करते हैं विनियम की यानी रेगुलेशन की। विनियम के लिए प्रयुक्त अंग्रेजी शब्द रेगुलेशन का मूल भाव सीमित रूप से नियंत्रित करने अर्थात टू रेगुलेट से है। शब्दों के अर्थ के बीच भिन्नता से ही स्पष्ट है कि विनियम नियम की तुलना में एक विनम्र अभिव्यक्ति है, जिसमें कर्ता को कुछ मात्रा में स्वायत्तता दी गई है, परंतु व्यवहारिक तौर पर नियम व विनियम का प्रयोग समानार्थक के रूप में होता है और प्रत्येक स्थिति में इन्हें अलग नहीं किया जा सकता। सामान्यतः ये दोनों ही कानूनों की व्याख्या करने के लिए होते हैं।
कभी-कभी विनियम नियम को स्पष्ट करने के लिए होते हैं। ऐसी स्थितियों में उन्हें नियमों के अधीन माना जाता है। नियमों की भांति विनियमों की रचना भी शासकीय व निजी दोनों प्रकार की संस्थाओं के द्वारा होता है। अब देखते हैं कानून, नियम व विनिमय में तुलना, यानी अंतर को यहाँ पे हम डिफरेंस को यहाँ पे देखेंगे। कानून क्या होता है? कानून केवल राज्य के विधायी अंग द्वारा बनाए जाते हैं, ठीक है। कानून जो है केवल राज्य के विधायी अंग के द्वारा बनाए जाते हैं। जबकि नियम क्या होते हैं? इन्हें कार्यपालिका भी बना सकती है, किंतु इन्हें विधायिका द्वारा निर्मित कानूनों से सुसंगत होना चाहिए, ठीक है, नहीं मिलता जुलता रहना चाहिए। जो विधायिका द्वारा कानून निर्मित होते हैं उनसे सुसंगत होना चाहिए। इन्हें कार्यकाल कार्यपालिका भी बना सकती है। और विनियम को क्या होता है? तो विनियम क्या होता है? कार्यपालिका द्वारा निर्मित इनके निर्माण में स्वायत्तता अधिक होती है, ठीक है। जो इसके द्वारा क्या होता है कि विनियम जो है इसका निर्माण जो है कार्यपालिका करती है और इसके निर्माण में जो है वो स्वायत्तता अधिक होती है। इसी प्रकार कानून केवल राज्य बना सकता है, जबकि नियम जो है इन्हें राज्य के अतिरिक्त व्यक्ति तथा निजी संगठन भी बना सकते हैं। और विनियम क्या होता है? राज्य के अतिरिक्त इन्हें व्यक्ति तथा निजी संगठन भी बना सकते हैं। इसी प्रकार से कानून जो है तीनों में इसकी स्थिति सर्वोच्च है, ठीक है। कानून जो है सर्वोच्च है और नियम क्या है? नियम इनकी स्थिति कानून से नीचे है और विनियमों से बेहतर है या उसके बराबर है। साथ ही साथ में विनियम क्या है? इनकी स्थिति नियमों के नीचे या उनके बराबर हो सकती है। इसके साथ ही में कानून क्या होते हैं? तो कानून ये प्रायः देश की भौगोलिक सीमाओं के भीतर ही लागू होते हैं। किसी किसी कानून में ये लिखा होता है, कुसु कुसु लिखा होता है कि यह देश के बाहर भी लागू होगा, किंतु व्यवहारिक तौर पर ऐसा नहीं होता, क्योंकि अन्य देश में उनके अपने कानून लागू होते हैं। उदाहरण स्वरूप आईपीसी की शुरुआती धाराओं में यह बात कही गई थी। वहीं नियम क्या होते हैं? नियम देश की सीमाओं के बाहर भी लागू हो सकते हैं, परंतु ये जिस सीमा तक उस देश के कानूनों के विरुद्ध है उस सीमा तक वहाँ लागू नहीं होंगे। उदाहरण के लिए यदि कोई भारतीय अधिकारी विदेशी दौरे पर जाए तो उस पर भारत के टाडा टी ए डी ए के नियम लागू होंगे, जबकि विनियम क्या होते हैं? इस संदर्भ में विनियमों की स्थिति में नियमों के समान। बात करते हैं नैतिक मार्गदर्शन के स्रोत के रूप में विधि, नियम और विनियम की महत्ता की। किसी भी समाज के व्यवस्थित संचालन के लिए एक निश्चित ढांचे की आवश्यकता होती है, जिसमें विधि और आचार नीति महत्वपूर्ण उपकरण होते हैं। विधि जहां बाह्य बल के द्वारा मानव आचरण को नियंत्रित करती है, वहीं आचार नीति आंतरिक प्रेरणा द्वारा नियंत्रित करती है। बात करें तो विदित हो कि विधि, नियम और विनियम व्यक्ति को प्रमुख मार्गदर्शन का कार्य करते हैं, जिससे व्यक्ति कोई अनैतिक निर्णय अथवा कृत्य नहीं करे।
इसके जरिए स्पष्ट दिशा निर्देश प्राप्त होते हैं जो व्यक्ति का समुचित मार्ग प्रशस्त करते हैं। इसी का परिणाम है कि व्यक्ति अनैतिक कृत्य करते समय अनेक बार सोचने पर विवश होता है, क्योंकि इनसे दंड का भय उत्पन्न होता है। वस्तुतः अगर व्यक्ति को स्पष्ट दिशा निर्देश प्राप्त होंगे तो वह अपने कृत्य की नैतिकता व अनैतिकता की भी जांच कर सकता है। परिणाम स्वरूप व्यक्ति नैतिक दुविधाओं का सामना नहीं करेगा। यदि दुविधाएं उत्पन्न होंगी भी तो वह इनका समुचित समाधान भी कर सकेगा। इसके अतिरिक्त सार्वजनिक जीवन में इनकी भूमिका अत्यधिक महत्वपूर्ण हो जाती है। सार्वजनिक जीवन में नैतिक संहिता व आचार संहिता के अनुरूप व्यक्ति को अपना कार्य और व्यवहार करना पड़ता है। वहीं बात करते हैं नैतिक मार्गदर्शन। देखिए विधि नियम और विनिमय का क्या कार्य होता है, तो ये क्या करता है, पहला चीज़ नैतिक मार्गदर्शन का कार्य करता है, ठीक। दूसरी इसकी कार्य क्या होती है, नैतिक नियम या फिर विधि नियम या फिर विनियम का। ये विपरीत परिस्थितियों में भी नैतिक कृत्य करता है, नैतिक कृत्य करने की सलाह देता है, ठीक है। और विधि का शासन होता है इसके माध्यम से, और नैतिक दुविधाओं का समाधान इसके माध्यम से निकल जाता है। सामाजिक दायित्वों का निर्वहन होता है और सभी व्यक्तियों के अधिकारों की सुरक्षा होती है। अब यह भी सवाल उठता है कि अगर कि अगर एक व्यक्ति और लोक प्रशासन विधि नियम और विनियम के अनुसार कार्य करें तो इससे व्यक्ति को क्या-क्या लाभ प्राप्त हो सकते हैं। गौर है कि नैतिक मार्गदर्शन के रूप में विधि नियम और विनियम का पालन करने से व्यक्ति अपनी सामाजिक जिम्मेदारी को प्रभावी तरीके से निभा पाता है। समाज का सदस्य होने के कारण एक व्यक्ति की यह जिम्मेदारी है कि वह सामाजिक दायित्वों का निर्वहन करे। अगर सभी व्यक्ति इनका पालन करेंगे तो समाज में सभी व्यक्तियों के अधिकारों की रक्षा होने के साथ ही नैतिक मूल्यों को भी बढ़ावा मिलेगा। सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें विधि का शासन स्थापित होगा और किसी भी लोकतांत्रिक और सभ्य समाज के लिए विधि का शासन होना अपरिहार्य है। अनेक बार व्यक्ति के समझ कोई समक्ष जो है कोई मार्गदर्शन न होने पर व्यक्ति अनिर्णय की स्थिति में पहुंच जाता है, जिससे व्यक्ति का अनावश्यक समय, ऊर्जा और ऊर्जा का अपव्यय होता है। इन परिस्थितियों में विधि नियम और विनियम व्यक्ति को निर्णय लेने के लिए एक रास्ता प्रदान करते हैं जो कि नैतिक और संविधान सुसंगत होता है। अब बात करते हैं नैतिक नियम या फिर निर्णय लेने की क्षमता में जो अंतरात्मा क्या भूमिका होती है। तो हम पहले पढ़ेंगे क्या है अंतरात्मा, इसके बाद प्रकार देखेंगे। तो प्रकार को अंतर्गत हम यहाँ पे प्रयोग के आधार पर दो प्रकार हैं। पहला है त्रुटि विहीन अंतरात्मा, दूसरा है त्रुटिपूर्ण अंतरात्मा। इसी के आधार पर दूसरा प्रकार होंगे निश्चितता के आधार पर। इसमें एक सुनिश्चित अंतरात्मा होती है, एक संभावित अंतरात्मा होती है, एक संशयात्मक अंतरात्मा होती है, एक पराजय अज्ञान और दूसरा अजय अज्ञान और तीसरा है प्रबुद्ध अंतरात्मा। ठीक है, इसी के अंतर्गत प्रकार के अंतर्गत हम देखेंगे। इसके साथ ही साथ में विधि और अंतरात्मा को समझने का प्रयास करेंगे और अंतरात्मा का प्रयोग कहाँ करना चाहिए, साथ ही में अंतरात्मा के प्रयोग से क्या सावधानियाँ रख बरतनी चाहिए उसको भी देखने का प्रयास करेंगे। अंतरात्मा को व्यक्तिगत आंतरिक चेतना के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। जब हम कोई कृत्य करते हैं तो यह कृत्य के नैतिक या अनैतिक होने की तरफ संकेत करता है। वहीं बात करें तो बटलर के अनुसार अंतरात्मा के दो पक्ष हैं, एक है ज्ञानात्मक और दूसरा है अधिकारात्मक। ज्ञानात्मक पक्ष बताता है कि किसी विशिष्ट स्थिति में कौन सा नियम या कर्म नैतिक है और कौन सा अनैतिक है। यह ज्ञान अपनी प्रकृति में बौद्धिक ज्ञान के नज़दीक है, किंतु वस्तुतः साक्षात ज्ञान है जिसे किसी अन्य स्रोत से प्रमाणित करने की ज़रूरत नहीं होती। वहीं अंतरात्मा का अधिकारात्मक पक्ष व्यक्ति पर दबाव बनाता है कि वह अंतरात्मा के निर्णय को स्वीकार करे और उसी के अनुरूप आचरण करे। व्यक्ति के अन्य पक्षों में आत्म प्रेम, परोपकार, विशिष्ट प्रवृत्तियाँ की तुलना में अंतरात्मा का दबाव अधिक होता है। इसके बावजूद यह जरूरी नहीं है कि व्यक्ति अंतरात्मा के आदेश को मान ही ले। कभी-कभी कोई विशिष्ट प्रवृत्ति या आत्म प्रेम इतना प्रबल हो सकता है कि व्यक्ति अंतरात्मा के विरुद्ध व्यवहार करने पर मजबूर कर दे। वहीं शुरुआती स्थिति में अंतरात्मा के विरुद्ध आचरण करने पर व्यक्ति के भीतर अपराध बोध होता है जो उसे परेशान करता है। अगर किसी विशेष मामले में अंतरात्मा का उल्लंघन बार-बार किया जाए तो धीरे-धीरे अंतरात्मा का दबाव कम या समाप्त हो जाता है। अंतरात्मा से जुड़े मत यानी ओपिनियन अबाउट कंसाइंस की बात करें तो अंतरात्मा के विषय में अनेक विचारकों के भिन्न भिन्न मत दिए गए हैं। इसके प्रमुख हैं पहला ईसाई धर्मशास्त्री। ये लोग मानते हैं कि मन के भीतर से जो नैतिक आवाज़ आती है वह ईश्वर की आवाज़ है। इसी आधार पर वे ईश्वर के अस्तित्व को साबित करते हैं। कांट कहता है कि कांट के अनुसार जब व्यक्ति वासना और विवेक के द्वंद्व से घिरा होता है तो उसके भीतर से एक आवाज़ आती है कि हे मनुष्य, कर्तव्य का रास्ता चुन, वासना का नहीं। यह आवाज़ अंतरात्मा की आवाज़ होती है। वहीं बात करते हैं अस्तित्ववाद वाले क्या कहते हैं। इनके अनुसार मनुष्य की स्वतंत्रता का अर्थ निर्णय लेने की स्वतंत्रता है और सबसे अच्छा निर्णय वही है जो अंतरात्मा के अनुरूप हो। यदि कोई निर्णय किसी भय या लालच के अधीन होकर अंतरात्मा के विरुद्ध लिया गया है तो व्यक्ति का जीवन अप्रमाणिक हो जाएगा। किर्केगार्ड तथा सार्त्र के अनुसार महान से महान व्यक्ति का निर्णय भी तब तक अधूरा ही माना जाएगा जब तक उसने अपनी अंतरात्मा के सामने स्पष्ट न कर ले। अगला है हमारा सिगमंड फ्रॉयड। इन्होंने सुपर ईगो को ही अंतरात्मा के अर्थ में व्याख्यात किया है। इड ईगो सुपर ईगो भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। इन्होंने सुपर ईगो को ही अंतरात्मा के अर्थ में व्याख्यात किया है। सुपर ईगो का विकास समाजीकरण के आधार पर होता है। खराब सामाजिक परिवेश के कारण अगर ऐसा ना हो पाए तो व्यक्ति के अनैतिक या अपराधी बनने की संभावना प्रबल होती है। चूँकि विभिन्न व्यक्तियों का परिवेश अलग अलग माहौल में तथा अलग अलग मूल्यों के साथ होता है, इसीलिए विभिन्न व्यक्तियों की अंतरात्मा भी एक ही प्रश्न पर अलग अलग उत्तर देती है। बात करते हैं अंतरात्मा के भेद की, यानी टाइप्स ऑफ कॉन्साइंस की। पहला है त्रुटि विहीन अंतरात्मा यानी करेक्ट कॉन्साइंस। यदि परिस्थिति परिस्थिति विशेष में अंतरात्मा के नियम का सही प्रयोग किया जाए तो उसे त्रुटि विहीन अंतरात्मा कहते हैं। ठीक है, यानी परिस्थिति जिस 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 प्रकार से परिस्थिति है उसी के हिसाब से अंतरात्मा के नियम का जो है सही तरीके से प्रयोग किया जाए तो जो जो निर्णय आएगा वो त्रुटि विहीन होगा। ठीक है, उसमें त्रुटि की संभावना नगण्य हो जाती है। त्रुटिपूर्ण अंतरात्मा यानी इरनियस कंसाइंस की बात करें तो यदि अंतरात्मा का प्रयोग यांत्रिक तरीके से किया जाता है जो परिस्थिति के आलोक में सही नहीं है तो इसे त्रुटिपूर्ण अंतरात्मा कहते हैं। ये निर्णय उस समय के अनुसार भी सही नहीं होते जिसे अंतरात्मा सही मानती है। उदाहरण के स्वरूप यदि अहिंसा के मूल्य का यांत्रिक प्रयोग किया जाए तो दर्द से तड़पते ऐसे पशु की जिसकी मृत्यु अनिवार्य है नहीं मारा जाएगा और उसकी स्वाभाविक मृत्यु का इंतजार किया जाएगा। परंतु यदि अंतरात्मा का सही उपयोग किया जाए तो उस पशु को मार देना चाहिए। ठीक है, मानना बेहतर निर्णय होगा ताकि उसे कम पीड़ा भोगनी पड़े, क्योंकि मरना तो उसे बाद में भी है और मरना अगर मरेगा तो अभी भी मर जाएगा। फ़र्क इतना होगा कि वो तड़पते हुए मरेगा कि बिना तड़पन के मरेगा। ठीक है, सुनिश्चित अंतरात्मा ने सर्टेन कंसाइंस की बात किया जाए कंसाइंसेस, तो यदि अंतरात्मा का निर्णय बिल्कुल स्पष्ट और एक तरफा हो अर्थात किसी भी प्रकार का अंतर्विरोध न हो तो उसे सुनिश्चित अंतरात्मा कहते हैं। जैसे यदि किसी व्यक्ति या अधिकारी ने यह दृढ़ संकल्प कर लिया हो कि किसी भी परिस्थिति में कोई भी आकर्षण प्रस्ताव आए फिर भी रिश्वत लेने का विचार आने नहीं देना है, ठीक है, तो ये क्या है, निश्चित है। संभावित अंतरात्मा क्या होती है, प्रोबेबल प्रोबेबल कंसाइंसेस क्या बात होती है। यदि निर्णय पूरी तरह से स्पष्ट नहीं है किंतु अंतरात्मा एक पक्ष की तुलना में दूसरे पक्ष की ओर साफ तौर पर झुकी हुई है, निर्णय तो हो रहा हो पर दुविधा बनी हुई हो तो उसे संभावित अंतरात्मा कहते हैं। इस प्रकार संभावित अंतरात्मा में उचित और अनुचित के मध्य संदेह होता है। वहीं है अगला संशयात्मक अंतरात्मा अर्थात डाउटफुल कंसाइंसेस, जहां दो विरोधी निर्णय अंतरात्मा को लगभग बराबर प्रभावित कर रहे हों और किसी भी पक्ष में झुकना कठिन हो रहा हो तो वहाँ संशयात्मक अंतरात्मा होती है। यह दो प्रकार की हो सकती है। पहला है पराजय अज्ञान अर्थात विंसिबल इग्नोरेंस, जहाँ कुछ विशेष जानकारियाँ जुटाकर या किसी अन्य तरीके से संशय को समाप्त किया जा सके, जैसे आतंकवादियों द्वारा हमला किए जाने पर यदि सरकार संशय की स्थिति में है तो।
कुछ अन्य जानकारियाँ जुटाकर संशय को समाप्त किया जा सकता है। अगला है अजय अज्ञान अर्थात इनविंसिबल इग्नोरेंस। यदि प्रश्न ऐसा हो कि कोई भी जानकारी संशय को दूर न कर पाए, जैसे ईश्वर के अस्तित्व से संबंधित प्रश्न, तो यह अजय अज्ञान की स्थिति है। वहीं प्रबुद्ध अंतरात्मा की बात करें यानी इनलाइटनमेंट कंसाइंसेस की बात करें तो इसका अर्थ है कि कुछ समय तक व्यवस्था में काम करते करते समझदार व्यक्तियों में यह क्षमता आ जाती है कि अगर उन्हें कोई नियम न पता हो तो भी अपनी सूझबूझ के अनुमान कर लेते हैं कि नियम की प्रकृति क्या हो सकती है। नगण्य अपवाद को छोड़कर उनका निर्णय सभी मामलों में लगभग सही होता है। अब बात करते हैं कानून और अंतरात्मा की, यानी लॉज एंड कंसाइंसेस की बात करते हैं। कंसाइंस की बात करते हैं तो कानून एक सामान्य नियम होता है जो विभिन्न स्थितियों पर लागू होता है। वहीं अंतरात्मा के संबंध में सामान्य नियम भी हो सकता है और ऐसा भी हो सकता है कि निर्णय किसी विशेष स्थिति को ही संतुष्ट करता हो। बात करते हैं निर्णय प्रक्रिया। अगला हमारा है कि कानून जो है बाहरी दबाव होता है। कानून पर जो है बाहरी दबाव होता है, जैसे दंड का दबाव, जबकि अंतरात्मा में आंतरिक दबाव होता है, जैसे आत्मग्लानि का दबाव। इसके साथ ही साथ में कानून में वस्तुनिष्ठता की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है, जबकि अंतरात्मा में आत्मनिष्ठता की मात्रा पर्याप्त संभावना होती है। हालाँकि कुछ मामलों में पर्याप्त वस्तुनिष्ठता भी देखी जा सकती है, जैसे किसी मनुष्य की हत्या नहीं करनी चाहिए, गाय को नहीं मारना चाहिए। अब उपर्युक्त असमानताओं के साथ साथ कानून और अंतरात्मा में समानताएँ भी दृष्टिगोचर होती है। जैसे दोनों व्यक्ति के ऊपर यह दबाव आरोपित करते हैं कि व्यक्ति नैतिक कृत्य को ही महत्व दे, हालाँकि इसका माध्यम अलग अलग होता है, जैसे अंतरात्मा आंतरिक दबाव आरोपित करती है, जबकि कानून बाह्य दबाव। कानून और अंतरात्मा के संतुलन से व्यक्ति शिष्टाचार युक्त जीवन यापन कर सकता है, जो व्यक्ति की सफलता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। वहीं कार्यक्षेत्र में संदेहास्पद क्षेत्र की उपस्थिति होने के साथ ही विरोधी प्रकृति के पूर्व उदाहरण मौजूद हो तो अंतरात्मा का प्रयोग किया जा सकता है। अब बात करते हैं अंतरात्मा जो है निर्णय प्रक्रिया में अंतरात्मा के प्रयोग के नियम, यानी rules for use of conscience in decision making process. अब निर्णय लेने की प्रक्रिया में अंतरात्मा का प्रयोग किस तरीके से किया करेंगे हम उसको देखेंगे। पहली है विवेकाधीन शक्तियों का प्रयोग किस तरीके से करेंगे। दूसरा है कानून, नियम और विनियम को विनियम में स्पष्टता का भाव और एक से अधिक व्याख्यान हो तब क्या करेंगे, और पूर्व उदाहरण की अनुपस्थिति हो या फिर निश्चित कानून या नियम या फिर विनियम का अभाव हो तब हम अपनी अंतरात्मा का प्रयोग करेंगे। इसके साथ ही साथ में कानून, नियम या विनियम की अधिकता हो तब भी हम अपने अंतरात्मा का प्रयोग करेंगे। इसके साथ में संदेहास्पद क्षेत्र की उपस्थिति या विरोधी प्रकृति के पूर्व उदाहरण हो तब भी हम अपने अंतरात्मा का प्रयोग करेंगे। अब आइए देखते हैं कि अंतरात्मा का प्रयोग कहाँ करना चाहिए। अंतरात्मा के आधार पर निर्णय लेते समय अंतरात्मा के प्रयोग की उपयुक्तता तथा अंतरात्मा के निश्चितता का स्तर जैसे पहलुओं को ध्यान में रखना होता है।
जहाँ अधिकारी के पास स्पष्ट रूप से विवेकाधीन शक्ति है, जैसे कि न्यायाधीश के पास अधिकांश मामलों में न्यूनतम व अधिकतम सजाओं की रेंज का प्रावधान होता है, उन्हें चुनना होता है कि इस रेंज के बीच में कौन सी स्थिति सटीक होगी। वहीं ज़िले में कोई भी आपदा होने की स्थिति में लगभग सारे निर्णय जिलाधीश को ही करने होते हैं और ज़्यादातर मामलों में अंतरात्मा ही एकमात्र माध्यम रह जाती है। इसी के साथ अगर बात करें तो ऐसे मामलों में जहाँ कोई कानून, नियम या फिर विनियम है तो परंतु उसमें अस्पष्टता का अभाव है तो तार्किक तरीके से उस, उसकी एक से अधिक व्याख्याएँ हो सकती हैं। ऐसे में सक्षम अधिकारी को अपनी अंतरात्मा के किसी व्याख्या को चुनना चाहिए। जैसे में शब्द के दोनों अर्थ हैं, बाध्यतामूलक भी और विकल्पमूलक भी। जिस समस्या के लिए कोई पूर्व उदाहरण उपलब्ध न हो और न ही कोई निश्चित कानून, नियम या फिर विनियम हो तो अंतरात्मा का प्रयोग किया जा सकता है। इसी के साथ अगर बात करें तो कानून, नियम व फिर व विनियम संख्या में इतने अधिक हैं कि कोई भी अधिकारी उन सभी को पूरी तरह जानने का दावा नहीं कर सकता। इसलिए व्यवहार में कई बार अंतरात्मा से ही निर्णय करना पड़ता है, विशेषतः तब जब तत्काल निर्णय करना आवश्यक हो और उपयुक्त नियम व विनियम खोजने में लंबा समय लग सकता हो। अंतरात्मा के प्रयोगों में सावधानियाँ क्या बरतनी चाहिए उसको हम देख लेते हैं। हर अधिकारी को प्रयास करना चाहिए कि ऐसी विवेक क्षमता विकसित करे कि उसकी अंतरात्मा समुचित निर्णयों पर ही पहुँचे, अर्थात नैतिक मूल्यों का यांत्रिक प्रयोग करने की बजाय उसके सार को समझे और उसी के अनुरूप निर्णय करे। अगर एक निश्चित अंतरात्मा है तो उसका प्रयोग करना ही चाहिए। केवल इतना ध्यान रखें कि अगर मामला किसी के जीवन से जुड़ा है या लगभग उतने ही महत्व का दूसरा कोई प्रश्न है तो एक बार पुनः विचार पुनः विचार करें अथवा किसी योग्य वरिष्ठ या मित्र की सलाह लें। अगर ऐसा अवसर ही नहीं है तो सीधे प्रयोग करें, जैसे आतंकवादियों से जुड़ा मामला। अगर अंतरात्मा का निर्णय संभावना के रूप में हो तो पहले कोशिश करनी चाहिए कि अन्य जानकारियाँ जुटाकर अंतरात्मा को निश्चितता के स्तर पर लाएँ, विशेषतः तब जब दांव पर कुछ महत्वपूर्ण लगा हुआ हो। इसके साथ ही में अगर अन्य जानकारी का अवसर ही नहीं है तो थोड़ा बहुत खतरा उठाना भी पड़ेगा, प्रोबेबल कंसाइंस को मानना पड़ेगा। अगर अंतरात्मा संशय से मुक्त हो, युक्त हो तो क्या करना चाहिए? युक्त हो, ठीक है, मुक्त नहीं, युक्त यानी भरी हो। अगर यह संशय विशेष जानकारियों से दूर किया जा सकता है, या जब अगर यह संशय विशेष जानकारियों से दूर किया जा सकता है, यानी विंसिबल इग्नोरेंस, तो जानकारियाँ जुटाने तक कोई निर्णय नहीं करना चाहिए। अगर जानकारियाँ जुटाने में समय लगता है और समय आपात हो तो संशयपूर्ण अंतरात्मा निर्णय नहीं करना चाहिए चाहिए और कम से कम दो तीन प्रबुद्ध व्यक्तियों से सलाह लेकर निर्णय करना चाहिए। अगर संशय ऐसा है कि उसे सुलझाने के लिए पर्याप्त जानकारियाँ मिल ही नहीं पा, मिल ही नहीं सकती तो केवल अपने भरोसे निर्णय न ले।
सामाजिक परंपराएँ, अन्य देशों के उदाहरण, संविधान की मूल भावना की समझ, कुछ प्रबुद्ध व्यक्तियों की सलाह जैसे आधारों से पहले संशयपूर्ण मनस्थिति को संभाव्यता या निश्चितता की ओर बढ़ाने का प्रयास करें। अंत में निर्णय के साथ वे वस्तुनिष्ठ आधार स्पष्ट करें जिन्होंने अपने आप को इस निर्णय तक पहुँचने में मदद की, ताकि भविष्य में उंगली उठे तो भी सिर्फ आपके निर्णय पर, न कि आपकी ईमानदारी या सत्यनिष्ठा पर। निष्कर्ष तौर पर विधि नियम व विनियम और अंतरात्मा का फ्रेमवर्क नैतिक मार्गदर्शन के स्रोत के रूप में जटिल व प्रतिकूल परिस्थितियों में में भी नैतिक निर्णय लेने के लिए व्यक्ति को बाध्य करते हैं। एक लोक प्रशासक के लिए यह अत्यंत आवश्यक है कि इन नैतिक मार्गदर्शन के स्रोतों के अलावा निर्णयों की नैतिक प्रकृति को भी समझे, जिससे वह समुचित निर्णय ले सके। इस बिंदु पर भी विचार करना जरूरी है कि एक लोक प्रशासक के रूप में प्रतिकूल परिस्थितियाँ उत्पन्न होती रहती हैं, जिसमें सामाजिक न्याय व कल्याणकारी राज्य की अपेक्षा के कारण प्रभावी व उचित निर्णय अवश्यंभावी हो सकता है, जिससे नैतिक शासन व सुशासन की अवधारणा को साकार किया जा सके। इसके अतिरिक्त लोक सेवक के समक्ष हित संघर्ष अर्थात कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के मुद्दे आना संभव है, जिसके समाधान में इन नैतिक मार्गदर्शन के स्रोतों का प्रयोग करके सामाजिक दायित्व व कर्तव्यनिष्ठता का पालन किया जा सकता है। बात करते हैं उत्तरदायित्व एवं नैतिक शासन की, यानी अकाउंटेबिलिटी एंड इथिकल गवर्नेंस की। उत्तरदायित्व का अर्थ है कि जिस व्यक्ति के पास कोई विवेकाधीन शक्ति है, उस पर यह बाध्यता होनी चाहिए कि वह अपने कृत्यों को कृत्यों की संतोषप्रद व्याख्या कर सके, जैसे कितना धन किस मद में खर्च किया गया और क्यों, किसी विशेष स्थिति में कौन सा निर्णय लिया गया और क्यों, इत्यादि। और संतोषप्रद व्याख्या व्याख्या के न होने पर उसे दंड भी दिया जा सकता है। संतोषप्रद व्याख्या में निम्नलिखित गुण होने चाहिए। पहला, तार्किकता। दूसरी, यह देखे यह दिखे कि अपनी तरफ से सर्वश्रेष्ठ कदम उठाया गया था। तीसरा, यह दिखे कि कोई तथ्य जानबूझकर छिपाया नहीं गया या भेदभाव नहीं किया गया है। चौथा, निर्णय संविधान और कानूनों से सुसंगत सिद्ध होता है। पांचवा, निर्णय नैतिक संहिता तथा आचरण संहिता की कसौटियों पर भी खरा उतरता है। उत्तरदायित्व के प्रकारों की बात करें, टाइप्स ऑफ अकाउंटेबिलिटी की बात करें, तो किसी संगठन या सरकार में उत्तरदायित्व के अनेक प्रारूप होते हैं। प्रत्येक लोक सेवक या जनप्रतिनिधित्व को कई स्तरों पर उत्तरदायित्व निभाना होता है। उत्तरदायित्व के विभिन्न प्रकार निम्नलिखित हैं। पहला है ऊर्ध्वाधर बनाम क्षैतिज उत्तरदायित्व, यानी वर्टिकल वर्सेस हॉरिजॉन्टल अकाउंटेबिलिटी। बात करते हैं ऊर्ध्वाधर उत्तरदायित्व की, नहीं वर्टिकल अकाउंटेबिलिटी की। इसका अर्थ है कि अपने से उच्च अधिकारी या संस्था के प्रति उत्तरदायित्व सबसे पहले, ठीक है, यानी सचिव जो है मुख्य सचिव के प्रति जिम्मेदार है, ठीक है। मुख्य सचिव जो है मंत्री के प्रति और मंत्री जो है कार्यपालिका के प्रति, कार्यपालिका संसद के प्रति। वहीं बात करें कि क्षैतिज उत्तरदायित्व क्या होती है, हॉरिजॉन्टल अकाउंटेबिलिटी क्या होती है, तो जहां दो समकक्ष संस्थाएं एक दूसरे के प्रति उत्तरदायी हों, जैसे विधायिका और न्यायपालिका, ये दोनों एक दूसरे के समान समकक्ष संस्थाएं हैं। राजनीतिक बनाम विधिक उत्तरदायित्व की बात करते हैं, यानी पॉलिटिकल वर्सेस लीगल अकाउंटेबिलिटी। राजनीतिक उत्तरदायित्व क्या होता है, यानी पॉलिटिकल अकाउंटेबिलिटी क्या होती है? यह सरकार का निर्वाचित सदस्यों के प्रति उत्तरदायित्व है। इसका अर्थ है कि सरकार द्वारा की गई कोई भी कार्यवाही संसद की विधियों या प्रस्तावों या संकल्पों के अनुरूप होनी चाहिए। वहीं बात करें विधिक उत्तरदायित्व की, लीगल अकाउंटेबिलिटी की, तो यह सरकार की तथा सरकारी कर्मचारियों की संविधान तथा कानूनों के प्रति जवाबदेही है। इसका अर्थ है कि सरकार या सरकारी अधिकारी की कोई भी कार्यवाही संविधान तथा अन्य संबंधित कानूनों के दायरे के भीतर होना चाहिए, उनके विरोध में नहीं। वहीं बात करें सूक्ष्म बनाम बृहद उत्तरदायित्व की, यानी माइक्रो वर्सेस मैक्रो अकाउंटेबिलिटी की, तो सूक्ष्म उत्तरदायित्व क्या होता है, यानी माइक्रो अकाउंटेबिलिटी, यह जनता के प्रति उत्तरदायित्व है। विश्व बैंक के अनुसार इसके अंतर्गत प्रत्येक व्यक्ति को दो अधिकार मिलने चाहिए, पहला है आवाज़ यानी वॉइस और दूसरा है निकास यानी एग्जिट की। आवाज़ क्या होता है? वॉइस यानी अगर नागरिक सरकार की किसी सेवा से संतुष्ट नहीं है तो उसे आवाज़ उठाने या विरोध करने का पर्याप्त अवसर मिलना चाहिए, जिस पर पर्याप्त तथा प्रभावी सुनवाई भी होती है। इसी को शिकायत निवारण तंत्र अर्थात ग्रीवेंसेस रिड्रेसल सिस्टम कहा जाता है। अगला हमारा है निकास यानी एग्जिट। नागरिक को यह विकल्प भी मिलना चाहिए कि अगर वह सरकार की किसी सेवा से पूर्णतः असंतुष्ट हो चुका है, अर्थात आवाज़ उठाने का मौका था तो आवाज़ उठाने के बाद भी उसे संतोषप्रद समाधान नहीं मिला है, तो वह उस सरकारी सेवा से त्याग कर सके और किसी दूसरे विकल्प को चुन सके। इसका अर्थ है सरकार के एकाधिकार से मुक्ति। इसके दो पक्ष हैं। पहला, सीमित तथा व्यापक निजीकरण, अर्थात जैसे एम टी एन एल से असंतुष्ट व्यक्ति एयरटेल ले सकता है और एल आई सी से असंतुष्ट व्यक्ति बजाज अलायंस ले जा सकता है। वहीं सरकार की ही विभिन्न कंपनियां हो और उसमें अंतरण की सुविधा हो, जैसे भारत गैस, इंडियन गैस और एच पी, ठीक है, हिंदुस्तान पेट्रोलियम। वृहद व्यापक उत्तरदायित्व की बात करें यानी माइक्रो अकाउंटेबिलिटी की बात करें तो पहला इसके अंतर्गत है वित्तीय उत्तरदायित्व। एक सटीक लेखांकन व्यवस्था होनी चाहिए। बात करें तो नगद व्यवस्था व खर्चों का नियंत्रण और प्रबंधन होना चाहिए। साथ ही में प्रभावी लेखा परीक्षण होना चाहिए और लेखा परीक्षण के परिणामों का संसद के सामने ऐसी भाषा में प्रस्तुतिकरण होना चाहिए जिसे सदस्य आसानी से समझ सके।
इस बात की व्यवस्था की लेखा परीक्षण में जिन त्रुटियों का उल्लेख किया जाए, उन पर समुचित कार्यवाही अवश्य हो। इसके साथ में आर्थिक उत्तरदायित्व की बात करें तो इस बात की जाँच करना कि देश के कुल संसाधनों का संतुलन बिगड़ तो नहीं रहा है, अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों का अनुपात संतुलित है या नहीं, किसी परियोजना के लिए देश के जितने संसाधन खर्च हुए वह मात्रा न्यायोचित है या नहीं। वहीं बात करें सामाजिक उत्तरदायित्व की तो सरकार पिछले वर्षों की तुलना में सामाजिक शांति और सौहार्द को बनाए रखने में तुलनात्मक रूप से अधिक सफल हुई है या नहीं, रूढ़िवाद तथा कट्टरता जैसी प्रवृत्तियाँ किस हद तक नियंत्रित हो पाई हैं। बात करते हैं पर्यावरणीय उत्तरदायित्व की तो पर्यावरणीय उत्तरदायित्व के अंतर्गत संवहनीय विकास, कार्बन फुटप्रिंट तथा क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म जैसी महत्वपूर्ण अवधारणाएँ आती हैं। वर्तमान पीढ़ी का यह उत्तरदायित्व है कि वह अपनी अगली पीढ़ी को पर्यावरण उसी रूप में सौंपे जिस रूप में उसे प्राप्त हुआ था। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पर्यावरणीय उत्तरदायित्व के विषय में समान किंतु विभेदित उत्तरदायित्व तथा प्रदूषणकर्ताओं को भुगतान करना होगा यानी पॉल्यूटर्स मस्ट पे सिद्धांत स्वीकार किए गए हैं। इन सिद्धांतों के अनुसार विकसित देशों का उत्तरदायित्व पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के प्रति अधिक है, क्योंकि वह पर्यावरण प्रदूषण फैलाने में उनका ऐतिहासिक योगदान अधिक है। वहीं बात करें कानूनी या फिर विधिक उत्तरदायित्व का तो राष्ट्रों के कानून नागरिकों पर विधिक उत्तरदायित्व आरोपित करते हैं, परंतु अंतर्राष्ट्रीय कानून तथा संविदाएँ विभिन्न राष्ट्रों पर उत्तरदायित्व आरोप करती हैं, आरोपित करती हैं। परंतु अंतर्राष्ट्रीय संविदाएँ तब तक बाध्यकारी नहीं होती जब तक कि उनका अनुमोदन न किया जाए। बात करते हैं उत्तरदायित्व सुनिश्चित करने के उपाय यानी मेजर्स टू इंश्योर अकाउंटेबिलिटी। पहला, सूचना के अधिकार का प्रभावी सूचना के अधिकार का प्रभावी उपयोग। और इसी तरीके से बात करें तो नागरिक घोषणा पत्र तथा सिटीजन चार्टर का प्रभावी व्यवस्था। वहीं अगला है हमारा सूचना तकनीकी का प्रभावी उपयोग जैसे ई गवर्नेंस आदि। वहीं अगला हमारा है कि विभिन्न लोक सेवाएँ निश्चित समय पर प्राप्त करने का जनता का अधिकार, सीसीटीवी तथा अन्य सर्वेक्षण तकनीकों का प्रयोग एवं केवल सामरिक महत्व के विषय को छोड़कर जहां संभव हो वहां प्रतिस्पर्धा की स्थिति लागू करना। ऐसा निजीकरण द्वारा या सरकार की ही विभिन्न कंपनियों या उद्यमों के बीच प्रतिस्पर्धा उत्पन्न किया जा सकता है। जिन विभागों का लोक संपर्क काफ़ी ज़्यादा हो तथा जहां भ्रष्टाचार की संभावनाएं बड़े पैमाने पर हों, जैसे विकास प्राधिकरण, पुलिस राजस्व विभाग, उनमें उत्तरदायित्व को सुनिश्चित करने के लिए कुछ स्वतंत्र संस्थाएँ होनी चाहिए, जिनमें कुछ पत्रकार, शिक्षाविद, सेवानिवृत्त न्यायाधीश, सामाजिक कार्यकर्ता आदि शामिल हैं।
सभी विभागों द्वारा कुछ सभी विभागों द्वारा वर्ष में कम से कम एक बार लोक अदालत जरूर लोक अदालत जरूर लगाई जाए। भ्रष्ट अधिकारियों तथा निर्वाचित सदस्यों के विरुद्ध त्वरित तथा प्रभावी कार्यवाही हेतु संस्थाएँ होनी चाहिए। वहीं सतर्कता आयोग, लोकपाल तथा लोकायुक्त जैसी संस्थाओं को प्रभावी बनाया जाना चाहिए। न्यायाधीशों के भ्रष्टाचार की रोकथाम के लिए राष्ट्रीय न्यायिक आयोग की स्थापना की जा सकती है। जिन लोक सेवकों के विरुद्ध भ्रष्टाचार का मामला साबित हो जाए, उनके लिए कठोर दंड की व्यवस्था, जैसे चुनाव लड़ने के लिए आजीवन प्रतिबंध या किसी भी सरकारी सेवा से जीवन भर के लिए प्रतिबंधित इत्यादि। मीडिया का समुचित प्रयोग कुछ चैनलों पर किसी विभाग विशेष से संबंधित कार्यक्रम आते हैं, जिसमें अधिकारी उस कार्यक्रम के दर्शकों दर्शकों की शिकायतें सुनता है और निश्चित समय में अव्यवस्था दूर करने की बात कहता है। इस तरह के सार्वजनिक आश्वासन से अधिकारियों में उत्तरदायित्व की भावना बढ़ती है। वहीं एनजीओ जन जन सुनवाई के माध्यम से दबाव बना सकते हैं और सभी परियोजनाओं तथा सेवाओं के संबंध में कुछ घोषणाएँ सार्वजनिक रूप से की जानी चाहिए, जैसे गुणवत्ता के मानक, विभिन्न चरणों के पूरा होने की समय सीमाएँ, किसी त्रुटि के लिए कौन अधिकारी जिम्मेदार है, इसका स्पष्ट सूचना। अब बात करते हैं शासन की यानी गवर्नेंस की। शासन का अर्थ नीति निर्माण तथा उसके क्रियान्वयन की प्रक्रिया से है, जो नियमों के एक समुच्चय से संचालित होता है। चूँकि शासन का आदर्श रूप मूर्त नहीं हो पाया, इसी इसकी परिधि सुशासन व शासन नैतिक शासन तक अब विस्तृत हुई है। साथ ही समय के साथ कुछ अन्य विशेषताएँ भी इस अवधारणा में समाविष्ट हुई, जिससे शासन के साथ कई उपसर्ग जुड़ते चले गए। वस्तुतः सुशासन और नैतिक शासन जैसी अवधारणाएँ शासन के ही अर्थ विस्तार हैं। वहीं बात करें कि सुशासन की यानी गुड गवर्नेंस की, तो सुशासन की अवधारणा कोई नई नहीं है। सुशासन काल निरपेक्ष एवं सत्ता निरपेक्ष अवधारणा है। इतिहास के लगभग सभी काल में किसी भी राजा अथवा सरकार द्वारा अपनी प्रजाओं के लिए सुशासन सुनिश्चित करना सर्वोपरि लक्ष्य रहा है। कौटिल्य ने अपने ग्रंथ अर्थशास्त्र में राजा के गुणों का इस प्रकार उल्लेख किया है, अपनी प्रजा की खुशी में उसकी खुशी निहित है। ये कहा किसने कहा है? ये अर्थशास्त्र में किसने कहा है? कौटिल्य ने कहा है कि अपनी प्रजा की खुशी में उसकी खुशी निहित है राजा की। उनके कल्याण में अपना कल्याण समझता है, जिससे उसे खुद को खुशी मिलती है। उसे वह अच्छा नहीं समझता, किंतु जिस किसी से भी बात, जिस किसी भी बात से प्रजा को खुशी होती है, उसे वह उत्तम समझता है। महात्मा गांधी ने भी सुराज की अवधारणा का प्रतिपादन किया था।
बात करें तो वस्तुतः वैश्विक पटल पर लोक प्रशासन जैसे विषयों के विकास से सुशासन एक विशिष्ट विषय के रूप में उभर कर सामने आया है। विश्व बैंक ने उन्नीस सौ बानवे की अपनी रिपोर्ट सुशासन एवं विकास में सर्वप्रथम सुशासन को परिभाषित करते हुए लिखा था कि सुशासन का पर्याय ऐसे शासन से है जिसमें राज्य के प्रत्येक नागरिक तक सरकार द्वारा लागू नीतियों का लाभांश पहुँच सके तथा इस प्रक्रिया में यदि कोई बाधा उत्पन्न हो तो सरकार के पास ऐसा तंत्र होना चाहिए जिससे जनमानस की शिकायतों को सरकारी आलाक कमानों आलाक कमानों तक पहुंचाई जा सके, आला कमानों तक पहुंचाई जा सके। कुल मिलाकर सुशासन का तात्पर्य न केवल बेहतर क्रियान्वयन से है, बल्कि यह समाज के वंचितों का भी पक्षधर होता है। सुशासन की आठ आधारभूत विशेषताएँ बताई जाती हैं, जिन्हें नीचे रेखांकित किया गया है। सुशासन यानी गुड गवर्नेंस के अंतर्गत क्या क्या होना चाहिए? विधि का शासन होना चाहिए, यानी follow the rules of law. दूसरी, सर्वसम्मति उन्मुख यानी कंसेंसस ओरिएंटेड होना चाहिए, जवाबदेही यानी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, पारदर्शिता यानी ट्रांसपेरेंट होना चाहिए और अनुक्रियाशील यानी रिस्पॉन्सिव होना चाहिए और साथ ही साथ में न्याय सम्मत एवं समावेशी यानी इक्विटेबल एंड इंक्लूसिव होना चाहिए और साथ ही में प्रभावी एवं कुशल यानी इफेक्टिव एंड इफिशियंट होना चाहिए। वहीं बात करें तो सुशासन का उद्देश्य एक ऐसा वातावरण उपलब्ध कराना है जिसमें सभी नागरिक, चाहे वे किसी भी श्रेणी, जाति या लिंग के हो, अपनी पूर्ण क्षमता का विकास कर सके। इसके अतिरिक्त सुशासन का उद्देश्य नागरिकों को प्रभावी, सुचारू और समता मूल समतापूर्ण सार्वजनिक सेवाएँ प्रदान कराना भी है। निष्कर्ष रूप से जिन चार सिद्धांतों पर सुशासन आधारित है वे हैं लोकाचार यानी इथोस, नागरिक के प्रति सेवा, और दूसरा है नैतिकता, ईमानदारी, सत्यनिष्ठा और पारदर्शिता इत्यादि। तीसरी है साम्यता अर्थात इक्विटी, सभी नागरिकों के साथ एक समान व्यवहार करना, कमजोर वर्गों के लिए सहानुभूति सहित। अगला है कार्यकुशलता यानी उत्पीड़न के बगैर और सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी का अधिकाधिक उपयोग करके प्रभावी ढंग से सेवा प्रदान करना। वहीं नैतिक शासन की बात करें, एथिकल गवर्नेंस की बात करें तो नैतिक शासन में सत्य, न्याय, ईमानदारी जैसे उच्च सार्वभौमिक मूल्य समाहित होते हैं तथा शुभ की प्राप्ति इसका साध्य होता है। वहीं नैतिक शासन नीति निर्माण और उसके क्रियान्वयन में सही और गलत जैसे नैतिक मानदंडों पर अधिक बल देता है। यह प्रशासन की नीतियों, कर्मचारी के कृत्य या व्यवहार में उच्च नैतिक मूल्यों जैसे सत्यनिष्ठा, सहानु समानुभूति, सेवाभाव, करुणा इत्यादि अपनाने को महत्व देता है। नैतिक शासन कोई निश्चित अवधारणा न होकर एक सामान्य शब्दावली है जिसका भाव है कि शासन तथा प्रशासन को सभी स्तरों पर नैतिक आचरण करना चाहिए। यह काफ़ी हद तक सुशासन या गुड गवर्नेंस के निकट है। वहीं नैतिक शासन के प्रतिमानों की बात करें, यानी स्टैंडर्ड्स ऑफ एथिकल गवर्नेंस की बात करें तो विधि के शासन का सम्यक रूप से पालन होना चाहिए और व्यक्तियों के जीवन मूल्य तथा विधायी अधिकार पूरी तरह सुरक्षित हों तथा उल्लंघन होने की स्थिति में उन्हें त्वरित राहत प्राप्त हो।
जो कानून बनाया जाए उनमें सामाजिक हितों का ईमानदारी पूर्वक ध्यान रखा जाए और साथ ही में राज्य के सभी अंगों में तथा सभी स्तरों पर, जैसे लिपिक से सचिव तक, मुंशी से सुप्रीम कोर्ट तक, समाज के विभिन्न वर्गों का उचित प्रतिनिधित्व होना चाहिए। वहीं समाज के विभिन्न वर्गों को प्रशासन के विभिन्न स्तरों पर कम से कम इतनी ज़िम्मेदारी मिले जितना समाज में है। महिलाओं के संदर्भ में अनुपात का पालन नहीं हो रहा है। कार्यबल में उनकी संख्या अत्यंत कम है। जो महिला प्रशासन में हैं, वे भी निचले स्तर पर ही हैं। अनुसूचित जाति व जनजाति का प्रतिनिधित्व आरक्षण के कारण बढ़ा है, परंतु वह भी निचले स्तर पर ही है। अधिकारियों का चयन इस प्रकार से हो कि वही लोग लोक सेवाओं में आए जो अपने कार्यों को सिर्फ नौकरी न समझे बल्कि स्वधर्म अर्थात वोकेशन समझे। इसका अर्थ है कि कार्य में गहरी रुचि और प्रतिबद्धता होनी चाहिए। वहीं मानव अधिकारों को पूर्ण सम्मान दिया जाए और इसके साथ ही अधिकारियों तथा प्रतिनिधियों का जनता की मांगों के प्रति सक्रिय रुख होना चाहिए, केवल प्रतिक्रियात्मक यानी रिएक्टिव रुख नहीं। जनता के कहने से पहले ही यह महसूस कर लेना चाहिए कि उसकी क्या अपेक्षाएँ हैं। पारदर्शिता और उत्तरदायित्व सुनिश्चित करने वाली संस्थाओं व प्रक्रियाओं की उपस्थिति, जैसे C V C, C A G, R T I आदि। वहीं बात करते हैं उत्तरदायित्व से नैतिक शासन की दिशा में, यानी from accountable to ethical governance की। उत्तरदायित्व और नैतिक शासन के मूलभूत सिद्धांतों व आधारों के परिचर्चा के पश्चात इनके अंतर संबंध को जानने का प्रयास करेंगे। मनुष्य समाज में रहता है। समाज में जीवन यापन के साथ ही उस, उस पर विभिन्न प्रकार के उत्तरदायित्व भी होते हैं। यह उत्तरदायित्व परिवार, मित्र, व्यवसाय या कार्यक्षेत्र अर्थात निजी जीवन और सार्वजनिक जीवन दोनों के प्रति होता है। इसी तरह सर, शासन व्यवस्था या सरकार नागरिकों के सामाजिक समझौते का परिणाम है। इस कारण शासन और प्रशासन का यह दायित्व है कि वह नागरिकों के जीवन को सुगम बनाने का कार्य करे। इसी का परिणाम है कि सुशासन अर्थात गुड गवर्नेंस और नैतिक शासन अर्थात इथिकल गवर्नेंस जैसी अवधारणाएँ उभर कर सामने आई हैं, जहाँ पर नागरिक केंद्रित शासन की चर्चा की जाती है। अब यह सवाल उठना लाजमी है कि उत्तरदायित्व किस प्रकार नैतिक शासन की प्राप्ति में सहायक होगा। उल्लेखनीय है कि अगर एक व्यक्ति सार्वजनिक जीवन में उत्तरदायित्व का पालन करता है तो इसका अर्थ यह है कि वह अपने कार्यक्षेत्र में जिम्मेदारियों का समुचित निर्वहन करता है। इसके अतिरिक्त अगर कोई व्यक्ति कोई व्यक्ति उत्तरदायित्व जैसे गुणों से युक्त है तो उसके नैतिक होने की संभावना भी बढ़ जाती है, जिससे शासन में जवाबदेहिता व पारदर्शिता को बढ़ावा मिलता है। शासन में अगर जवाबदेहिता और पारदर्शिता की संस्कृति को महत्व बढ़ावा दिया जाता है तो यह नैतिक शासन की प्राप्ति में सहायक होगा। इसको ग्राफ के माध्यम से समझने का प्रयास करें तो उत्तरदायित्व या नैतिक शासन क्या होता है। इसके अंतर्गत प्रशासन में उच्च नैतिक मूल्य विकसित होते हैं, पारदर्शिता यानी ट्रांसपेरेंसी आती है, अनुक्रियाशीलता होती है, शिकायतों का तीव्र निपटारा होता है, नागरिकों की सहभागिता और नागरिक केंद्रित प्रशासन होता है। ठीक है, प्रशासन अधिकारियों में उत्तरदायित्व की भावना होने से सरकार में खुलापन, कर्तव्यनिष्ठा, योजनाओं का समयबद्धता से क्रियान्वयन हो पाता है। खुलापन, कर्तव्यनिष्ठता की कार्य संस्कृति नागरिकों को सरकारी कार्यक्रमों व नीतियों से अवगत कराती रहती है। परिणामतः नागरिक शासन के कृत्यों पर नज़र रखते हैं, जिससे प्रशासन में अनुक्रियाशीलता को बढ़ावा मिलता है। वर्तमान सेवा आधारित अर्थव्यवस्था में सरकार द्वारा नागरिकों को विभिन्न प्रकार की सेवाएँ उपलब्ध कराई जाती हैं। इन सेवाओं की गुणवत्ता बेहतर हो तथा नागरिकों तक इनकी पहुँच आसान हो, इसका दायित्व सरकार पर निर्भर करता है। अगर प्रशासन उत्तरदायित्व जैसे गुणों से युक्त होंगे तो वह सेवाओं की समयबद्धता से बेहतर आपूर्ति व गुणवत्ता सुनिश्चित कर सकेंगे। साथ ही शिकायत निवारण तंत्र को प्रभावी बना सकेंगे, क्योंकि नागरिकों को सरकार द्वारा सेवाओं की गुणवत्ता खराब होने पर शिकायत करने का एक तंत्र अवश्य होना चाहिए। प्रशासन द्वारा नागरिकों की समस्याओं का समाधान करने से नागरिक समस, नागरिक शासन से अपना जुड़ाव महसूस करते हैं तथा प्रशासकों में उच्च नैतिक मूल्यों को बढ़ावा मिलता है, जो नैतिक शासन की प्राप्ति में सहायक होते हैं। अगला टॉपिक है हमारा अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में नैतिक मुद्दे, अर्थात ethical issue in international relation, जिसको हम अगले अगले वीडियो में हम देखने का प्रयास करेंगे। यानी ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय संबंधी नैतिक मुद्दे क्या होने चाहिए, ठीक है, उसके पहलू क्या होते हैं, उसके प्रकार कितने प्रकार के होते हैं, इसका समाधान, सारी चीज़ें हम यहाँ पे अगले वीडियो के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। So thank you so much, keep loving, keep supporting and keep stay with us. Thank you so much.